Welcome to Judiciary Plus. हम रन कर रहे हैं recent Case Laws की सीरीज़। हमने ऑलरेडी एक लेक्चर रिकॉर्ड कर लिया है, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं डाल दूंगी, तो आप वहां जाके चेक कर सकते हैं। आज इस सेकेंड लेक्चर इस सीरीज़ का, और आज जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो एक बहुत ही इम्पोर्टेंट केस है। बेसिकली ये जो केस है ये हेल्ड हुआ था ट्वेंटी सेवेंथ मई ट्वेंटी ट्वेंटी टू को, ठीक है। और ये जो केस है supremecourt ने हेल्ड किया था, तो ये supremecourt का केस है, हाई कोर्ट का केस नहीं है। तो सबसे पहले साइटेशन देख लेते हैं इस केस का, जो कि है Chandrapal versus state of Chhattisgarh 2022 और supremecourt 705 नंबर केस है ये। तो Chandrapal versus state of Chhattisgarh में क्या हुआ था ये हम देख लेते हैं। अब देखिए, मैंने जो भी केस लॉज बनाए हैं उसके नीचे ही मैंने जो भी हेल्ड हुआ है इसमें छोटा सा जो है उसका वो मैंने लिख दिया है, ताकि जब भी हम जैसे लॉ स्कूल में जब भी पेपर लिखते हैं तो उसमें जो भी रेशियो डेसिडेंडी है, ऑबिटर डिक्टा है, वो मेंशन करना पड़ता है। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे दो लाइन मेंशन किया है और इसके बाद हम पूरे केस को डिटेल में भी पढ़ेंगे। और ये जो चीज़ है ये आप, क्योंकि पूरे केस को हम डिटेल में लिखते नहीं है, तो ये दो लाइंस जो है ये आपको हेल्प करेगी एग्जामिनेशन में लिखने के लिए। एंड फॉर, uh, डिटेल नॉलेज हम पूरा केस डिस्कस करने ही वाले हैं, तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। तो जो इस केस में हेल्ड हुआ था, ये सबसे पहली चीज़ ये जो थी, no conviction based on last seen theory. Last seen theory आपने कहाँ पढ़ी है? इंडियन एविडेंस एक्ट में, ठीक है। तो इसमें बोला, इस केस में हेल्ड हुआ था कि कोई कन्विक्शन जो है, जो बेस्ट होती है, किस पे बेस्ड होती है? लास्ट सीन थ्योरी पे, when possibility of societal death not ruled out, ठीक है। तो यहाँ पे बोल रहा है कि अगर जो है पॉसिबिलिटी जो है सोसाइटल डेथ की भी बन रही है तो फिर कन्विक्शन सिर्फ नहीं हो सकता है लास्ट सीन थ्योरी के बेसिस पे, ठीक है। अगर कुछ नहीं बन रहा हो तो मे भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पे मेंशन है अगर पॉसिबिलिटी बन रही है सोसाइटल डेथ की भी तो कन्विक्शन नहीं होगा लास्ट सीन थ्योरी के बेसिस पे। supremecourt ने मैन को फ्री कर दिया जो 28 ईयर ओल्ड था, जिसको ऑनर किलिंग केस में, अ, उस पर चार्जेस लगे थे। तो ये जो है बेसिकली हेल्ड हुआ था। जो इसकी रेशियो डेसिडेंडी है ये वही है कि लास्ट सीन थ्योरी के बेसिस पे स-, सिर्फ कन्विक्शन नहीं होगी, अगर पॉसिबिलिटी क्या बन रही है, अदर जो इन्फ्रेंसेस निकल के आ रहे हैं, जो पॉसिबिलिटी निकल के आ रही है वो ये भी है कि सोसाइटल डेथ का भी एक केस है, तो फिर कन्विक्शन नहीं होगी ऐसे केसेस में। अब ये हमने देखा कि इसमें क्या हुआ था इस केस में, Chandrapal versus state of Chhattisgarh 2022 के केस में। अब हम डिटेल में देखेंगे कि इस केस में क्या मैटर था और कैसे डील किया और इस कंक्लूजन पे कैसे पहुंची जजेस की बेंच जो थी। तो सबसे पहले supremecourt ने एक्सप्लेन किया the law on last seen theory.
बेंच जो थी वो किसकी किसकी थी? डॉक्टर डी वाई चंद्रचूड़ की थी एंड बेला एम त्रिवेदी जी की थी। तो ये दोनों जस्टिसेस थे इस बेंच। इसमें इन्होंने बोला in order to convict an accused under section 302 of IPC, the first and the foremost aspect, aspect to be proved by prosecution is the factum of homicid, uh, homicidal uh, death. If the evidence of prosecution falls short of proof of homicidal death of the deceased and if the possibility of suicidal death could not be ruled out, accused cannot be convicted merely on the basis of the theory of last seen together. ठीक है, तो इसमें केस ये जो है 302 यानी कि मर्डर का केस था। इसमें बोला बेंच ने कि जो फर्स्ट और फॉरमोस्ट एस्पेक्ट होता है ना किसी प्रोसिक्यूशन के केस को प्रूव करने का, वो होता है फैक्टम ऑफ सोसाइटल डेथ को प्रूव करना। तो अगर कोई एविडेंस है प्रोसिक्यूशन का और वो फेल हो और वो फॉल शॉर्ट ऑफ प्रूफ, यहाँ पे कंप्लीट प्रूव नहीं हुआ है लेकिन उनके पास कुछ कमी है, लेकिन हो सकता है एक पॉसिबिलिटी निकल के आ रही है कि सोसाइटल होमिसाइडल डेथ है डिसीज्ड की, और एक पॉसिबिलिटी ये भी है कि सुसाइडल डेथ है। ठीक है, होमिसाइडल डेथ मतलब मर्डर किया गया है। दूसरी पॉसिबिलिटी ये है कि सुसाइड की भी पॉसिबिलिटी बन रही है, यानी कि यहाँ दो पॉसिबिलिटी बन रही है। तो इस केसेस में सिर्फ लास्ट सीन टुगेदर की थ्योरी क्या है कि मरने से पहले उस इंसान जो डिसीज्ड पर्सन है उसको देखा गया था अक्यूज के साथ या थर्ड पर्सन के साथ, जिसके साथ भी देखा गया था उसके अगेंस्ट ये हम मान लेते हैं कि इस पर्सन ने ही मर्डर किया होगा। लेकिन अगर पॉसिबिलिटी ये भी बन रही है कि सुसाइडल डेथ भी हो सकता है, तो इस बेसिस पे कि इन दोनों पर्सन को, अक्यूज्ड को और डिसीज को लास्ट में साथ देखा गया था, इस बेसिस पे कन्विक्शन नहीं होगी। ठीक है, फिर बोला बेंच ने कि जो suspicion however strong can not take place of proof, सिर्फ सस्पिशन जो है वो एक प्रूफ के प्लेस पे नहीं लाया जा सकता है। The court was deciding the case where the young couple belonging to different caste were found hanging from a tree after having gone missing for days. The love affair of Vrinda and Kanhaiya did not sit well with Vrinda's father and uncle while Vrinda and Kanhaiya went missing on 2nd of December 1994. No missing report was lodged. Their decomposed body were found hanging from a cashew tree in a cashew nursery on 11-12 यानी कि 11 दिसंबर 1994. It was alleged that Brinda's uncle had killed both of them and had kept the bodies in the house up to 4 December 1994, after which he had taken the body to the cashew nursery and had hung them on a cashew tree to give it a shape of them having committed suicide.
यानी कि बेसिकली जो फैक्ट था ये ये था कि कोर्ट ने डिसाइड किया जब कौन सा केस था, यह इंटर कास्ट मैरिज का केस था और ये कपल जो थे ये बहुत दिनों से मिसिंग थे। इन लव अफेयर था वृंदा और कन्हैया के बीच में, लेकिन ये वृंदा के फादर और अंकल को पसंद नहीं था। वृंदा और कन्हैया जो है मिसिंग थे सेकेंड दिसंबर 1994 से, लेकिन कोई मिसिंग रिपोर्ट भी लॉन्च नहीं की गई थी इसके लिए। उनकी डिकम्पोज बॉडी जो है ट्री से हैंग करती हुई पाई गई थी। ये बोला गया कि वृंदा के अंकल ने इनको मारा था और ये अपने घर पे ही रखे थे छुपा के, बट बाद में जब डिकम्पोज होने लगी बॉडी तो इन्होंने ट्री में जाके इसको टांग दिया ताकि वो सेफ दे सके कि इन्होंने सुसाइड किया है। तो एक विटनेस था जिसने जो बोल रहा था कि एक a witness had allegedly last seen Kanhaiya with the accused 10 days prior to the date of which the body were found. ठीक है, अब एक विटनेस था जिसने कन्हैया को जो है अक्यूज पर्सन के साथ देखा था, लेकिन कब देखा था? 10 दिन पहले, जिस दिन बॉडी पाई गई। ठीक है, विटनेस ने बोला कि the accused had called Kanhaiya and told him that his house where he along with the four accused allegedly in furtherance of the common intention pressed his neck and committed his murder. Thereafter, the two co-accused committed the murder of Brinda. One of the co-accused, Videshi, had also made an extrajudicial confession pointing toward the guilt of the accused. And जो विटनेस है इसने बोला कि लास्ट सीन किया गया है कि कन्हैया को अक्यूज के साथ, एंड ऑल्सो जो है अक्यूज एंड अदर को अक्यूज जो था उसने मिलके इसको सफोकेट करके इसकी जान ले ली। एंड जो अदर टू को अक्यूज थे उन्होंने वृंदा की भी मर्डर कर दी। ठीक है, और एक विदेशी थी, विदेशी था को अक्यूज जिसने एक्स्ट्रा जुडिशियल कन्फेशन भी बताया था और उसने बताया कि ऐसा ऐसा हुआ है और उसने कन्फेस किया था। It was argued by the counsel of the accused that the testimony of the witness who was allegedly last seen Kanhaiya having been called by the accused was recorded after 4 months of the incident. ठीक है, और ये आर्ग्यू किया गया था काउंसिल के द्वारा कि अक्यूज जो है of the, uh, the testimony, uh, जो मतलब यहाँ पे आर्ग्यू किया था अक्यूज के काउंसिल ने कि जो टेस्टिमनी है ना विटनेस की, जिसने बोला लास्ट सीन किया गया था कन्हैया को अक्यूज के साथ, वो रिकॉर्ड किया गया है 4 महीने के बाद इंसिडेंट के। Even as per the case of prosecution, the said incident of calling Kanhaiya by the appellant was 10 day prior of the date of being dead body found. ठीक है, तो बहुत डेट का डिफरेंस है, 4 महीने के बाद रिकॉर्ड किया गया और डेथ जिस दिन बॉडी पाई गई उसके 10 दिन पहले देखा गया था। तो इसलिए जो है ये प्रूव नहीं होता है कि इसने ही मांगा मारा है उस पर्सन को, अक्यूज नहीं, क्योंकि लॉन्ग गैप है उसके बीच में। ठीक है, तो it was very risky to convict the accused solely on such evidence. He further submitted that the result of hanging in the nature was suicidal. ये भी बेंच ने बोला कि जैसे बॉडी हैंगिंग पाई गई तो हम रूल आउट नहीं कर सकते हैं सुसाइड का मैटर, ये सुसाइडल केस भी लग रहा है। तो thus in the absence of clear and cogent cogent evidence against the appellant, both the court has committed gross error in committing convicting the appellant. इसलिए जब प्रूफ ही नहीं है आपके पास क्लियरली तो आप जो है ऐसे केसेस में कन्विक्ट नहीं कर सकते हो अपीलेंट को, ये ग्रॉस एरर हो जाएगा। क्योंकि क्रिमिनल केसेस में क्या है, प्रीपोंडरेंस ऑफ प्रोबेबिलिटी नहीं चलती है, ठीक है। Accused must be like guilty beyond reasonable doubt, ठीक है। तो ऐसा केस चलता है, इसलिए कुछ भी डाउट है, कोई भी अगर पॉसिबिलिटी आ रही है तो फिर कन्विक्ट नहीं कर सकते हैं। और केसेस के रेफरेंस भी लिए कोर्ट ने, जैसे कि Bodhraj versus state of Jammu and Kashmir, ये 2002 का केस था। इसमें बोला गया था the last last seen theory comes into play where the time gap between the point of time and the accused and the deceased were last seen alive and the de- uh, deceased is found dead is so small that the possibility of any person other than the accused being the author of the crime become impossible. इसमें यही बोला गया था कि लास्ट सीन थ्योरी का जो है वेटेज जो है उसकी एविडेंशियरी वैल्यू तभी बढ़ती है जब जो गैप होता है लास्ट सीन टुगेदर एंड जो इंसिडेंट का है या बॉडी फाउंड का टाइम है वो बहुत ही कम है, ताकि ये जो पॉसिबिलिटी है कि वो कोई अदर पर्सन का उसमें इंटरफेरेंस था वो ज़ीरो हो जाए या मिनिमम हो जाए, तो तभी उसकी एविडेंशियरी वैल्यू ज़्यादा होती है। बट इस केस में टाइम गैप काफ़ी ज़्यादा था, इसलिए उसकी एविडेंशियरी वैल्यू ज़्यादा नहीं है। दूसरा केस जो उन्होंने रेफर किया था यह था Arjun Marik versus state of Bihar का केस। इसमें बोला गया था the only circumstance of last seen will not complete the chain of circumstances to record the finding that it is consistent only with the hypothesis of the guilt of the accused and therefore no conviction on the basis alone can be founded. ठीक है, तो बोल रहा है कि चेन कंप्लीट नहीं हो रही है सर्कमस्टांसेस पे, तो इस सिर्फ इस बेसिस पे, इस हाइपोथेसिस के बेसिस पे कन्विक्शन नहीं हो सकता है क्योंकि टाइम गैप काफ़ी था। Having regard to the totality of evidence on record, the court held that the High Court had committed gross error in convicting the accused uh, for the alleged charge of 302 read with 34 of IPC, relying upon a weak kind, very weak kind of evidence of extrajudicial confession alleging, allegedly made by the co-accused Videshi and the last and the theory of last seen together propounded by the prime witness. तो इन्होंने इसलिए जो है इस जो तर्क था लास्ट सीन थ्योरी के बेसिस पे कन्विक्शन, इसको रूल आउट किया कि सिर्फ इस बेसिस पे जहाँ पे दूसरी पॉसिबिलिटी भी बन रही है जैसे सुसाइडल डेथ का, तो वहाँ पे कन्विक्ट नहीं किया जा सकता है। कोर्ट ने ऑब्जर्व किया कि no evidence worth the name as to how and by whom the deceased Brinda were allegedly murder was produced by the prosecution. Under the circumstances it was held that prosecution Had miserably failed to bring home the charges levied against the accused beyond reasonable doubt, the court held acquitted the accused of all the charges levied against them. तो इसमें यही हेल्ड हुआ कि कोर्ट ने ऑब्जर्व किया कि कोई भी एविडेंस नहीं पाई गई है जो प्रूव कर सकती है और सारे हाइपोथेसिस को नलीफाई कर सकती है कि डिसीज्ड वृंदा जो है उसको अलीज्ड उसका मर्डर किया गया है और वो प्रोसिक्यूशन प्रूव नहीं कर पाया इस चीज़ को बियॉन्ड रीजनेबल डाउट किसी भी सर्कमस्टांसेस के अंदर है, तो वो फेल हो गया है ये प्रूव करने के लिए, इसलिए कोर्ट ने अक्यूज़ कर दी, अक्यूज़ को जो है वो अक्विट कर दिया सारे चार्जेस से जो भी उसके ऊपर लगाए गए थे। ठीक है, तो ये हमारा फैक्ट था और इसमें क्या हेल्ड हुआ था ये ब्रीफ में हमने पूरा पढ़ लिया, अच्छे से पढ़ लिया। ठीक है, और ये केस का नाम क्या था, Chandrapal versus state of Chhattisgarh 2022 का केस था। तो यहाँ से जो टेक अवे है इस केस से ये यही है कि सिर्फ लास्ट सीन थ्योरी के बेसिस पे कन्विक्शन नहीं हो सकता है, जहाँ पॉसिबिलिटी जो है अदर चीज़ की भी बन रही है जैसे सुसाइडल डेथ की, वहाँ पर सिर्फ इस बेसिस पे जो है लास्ट सीन थ्योरी के बेसिस पे, लास्ट सीन टुगेदर थ्योरी के बेसिस पे कन्विक्शन नहीं हो सकता है। तो this is all for today. I hope ये केस आपको अच्छे से समझ में आया होगा, मैंने पूरे डिटेल में डिस्कस किया है। तो अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो बिल्कुल कमेंट सेक्शन में कमेंट करें और अपना डाउट क्लियर कर ले। This video will be helpful for all the examination, even for your internal law papers if you are a LLB और LLM student. तो all the best to you. और अगर आप स्टूडेंट नहीं भी हो, for the layman also this is very important. आपको पता होना चाहिए कि लॉ क्यों, लॉ क्या है, because mistake of law is not an excuse. You all know that, you all must know what is the law and what is the recent development made by the Supreme Court. तो ये आप चाहे लॉ स्टूडेंट हो या आप ना हो, आपको ये पता होना चाहिए। सो कीप रीडिंग दिस, आपको बस वीडियो सुनना है and it will also help you in your competitive examination, जहाँ पे भी जीके आता है। और अगर आप लॉ स्टूडेंट हैं तब तो ये आपके लिए मस्ट है, क्योंकि जैसे डेवलपमेंट हो रही है एग्जामिनेशन की, रिसेंट केस लॉ, जैसे लास्ट एमपी जुडिशरी आया, जो फैक्टर था प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन में पास होना नहीं होना, बस केस लॉ ने ही डिसाइड किया। तो इसलिए हमें बस एग्ज़ाम का वेट नहीं करना है, हमें हमेशा जो है केस लॉज देखने हैं कि कौन सा डेवलपमेंट कब हुआ है। And this is also interesting task, so हमें ये ज़रूर करना चाहिए। So this is all for today. This is advocate Twinkle Jha signing off today's session. Thank you.